हमारा next question है A दे रखा है, B दे रखा है, F दे रखा है, तो बताओ कि function F11 है कि नहीं है, here A क्या दे रखा है हमें, 123, B क्या दे रखा है, 4567, और F क्या दे रखा है, 36, now we see F of 1 is equal to 4, F of 2 is equal to 5, F of 3 is equal to 6, now for any X that belongs to A, there is a unique image, unique image in B, it means, it means the function is the function is 1, ठीकर इसको आप ग्राफ से भी शोग कर सकते हो, माल लीजिए, यह हमारा A है, यह हमारा B है, 1, 2, 3, और इसमें कहा है, 4, 5, 6, 7, ठीक है, 1 के corresponding क्या है हमारा, 4, 2 के corresponding क्या है, 5, और 3 के corresponding क्या है, 6, और 4, और 4, तव्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च